आज का हमारा टॉपिक matrices एंड डिटरमिनेंट के चैप्टर से है। इस क्वेश्चन में हमें डिटरमिनेंट की प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करना है और इक्वल करना है उसके आंसर को किसके, ज़ीरो के। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर आप नोट करें यहाँ पे कि जो पूरा कॉलम है, यहाँ पे ए पॉजिटिव है, ए नेगेटिव है, बी पॉजिटिव है, बी नेगेटिव है, सी पॉजिटिव है, सी नेगेटिव है। इस तरह से यहाँ भी देखें M positive, M negative, N positive, N negative, P positive, P negative. यहाँ पे देखें X positive, X negative, Y positive, Y negative और Z positive, Z negative. So अब मैं क्या करूँगा इसके अंदर से, इसके अंदर मैं ये करूँगा कि मैं row one, row one, row two, row three को ऐड कर लूँगा। ठीक है, row one, row two, row three को मैं ऐड कर देता हूँ। यहाँ पे लिखा मैंने ए माइनस बी, ठीक है, प्लस का sign, B minus C, plus का साइन, सी माइनस ए, ये हो गई row one, row two, row three. ठीक है, इस तरह से M minus N plus N minus P plus P minus M, third X minus Y plus Y minus Z plus Z minus X, close कर दिया। अच्छा जी, मैंने यहाँ पे क्या चीज़ अप्लाई करी, कौन सा ऑपरेशन मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। मैंने इसमें क्या किया है, एडिंग किया है, एडिंग, एडिंग किया है रॉ टू को एंड रॉ थ्री को। रॉ टू को भी ऐड किया है और रॉ थ्री को भी ऐड किया है, किसके अंदर, इन रॉ वन के अंदर। ऐसा ही है ना, ये रॉ वन थी, रॉ टू और रॉ थ्री को दोनों को मैंने ऐड किया किसके अंदर, रॉ वन के अंदर मिला दिया। इस तरह इसको भी किया, इसको भी इस तरह कर दिया। अब क्या करेंगे हम इसमें, सेकंड रॉ जो है मैं एज इट इज ऐसी लिखूंगा, सेकंड रॉ, ठीक है। थर्ड रॉ भी मैं एज इट इज ऐसे ही लिखूंगा, एक्स, ठीक है। अब देखें आप प्लस का ए से माइनस का ए कैंसिल, प्लस के बी से माइनस का बी, प्लस के सी से माइनस का सी कैंसिल हो गया, प्लस के एम माइनस का एम, प्लस का पी माइनस का पी, प्लस का एन माइनस का एन, प्लस का एक्स माइनस का एक्स, प्लस का वाई माइनस का वाई, प्लस का जेड माइनस का जेड, ये हो गया आपस में कैंसिल। सो हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा ज़ीरो, ऊपर भी यहाँ पे ज़ीरो, पूरी की पूरी रॉ क्या हो गई यहाँ पे ज़ीरो हो गई। B minus C, N minus P, Y minus Z, C minus A, P minus M, Z minus X. जब भी हमारे पास, जब भी हमारे पास कोई रॉ या कोई भी कॉलम ज़ीरो हो जाता है तो वो इक्वल किसके हो जाता है, ज़ीरो के। सो मैं यहाँ पे क्या लिख दूंगा, since, since all the elements All the elements of row 1 are 0। जब भी हमारे पास कोई भी रॉ या कोई भी कॉलम के सारे एलिमेंट ज़ीरो हो जाएं तो वो ऑब्वियसली इक्वल हो जाते हैं किसके, ज़ीरो के। सो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ left hand side equal to zero, hence proved. Thank you.